दीपक आपने जलाया तो दीपक कब तक जलता है? जब तक दीपक में तेल रहेगा, तब तक दीपक जलता रहेगा और जैसे ही दीपक में से तेल समाप्त हो जाएगा, वो बाती बुझ जाएगी, दीपक बुझ जाएगा एक बात और ध्यान से सुन ले अभी इन दिनों में या कभी भी दीपक फूक मार कर नहीं बुजाना चाहिए इसे पित्र अतर्प्त होते हैं कोई भी दीपक आप फूक मार कर न बुजाएं निवेधन है मेरा आप सबसे जो लोग फूक मार कर चोटी-चोटी चीज़े हैं लेकिन प्यारे जीवन वर काम आने वाली बता रहा हूं आपको कहने को तो कहते आचा साथ फूंक से नहीं बुजाना है कोई बड़ी बात थोड़ी है आपने बता दिया देखेंगे लेकिन बात बड़ी है आपके पित रुष्ट होएंगे और आपके पित रुष्ट हो गए मुश्किल कर देते हैं बच्चे को बढ़ने नहीं देते हैं बढ़ने मेंस आगे जिसे वो तरक्की कर सके इत्याद इत्याद इक्रम घर में बीमारियां कर देते हैं ये सब चीजों पर सब दानी रखे तो दीपक को फूक मार करना भुजाएं आप निविदन पित्र प्रसन होगे और अगर घर में दीपक जला सके पित्रों के नाम से इन दिनों में ज़्यादा अच्छा होगे तो दीपक कब तक जलता है बोले दीपक तब तक जलता है जब तक उसमें तेल होता है जैसे तेल समापत होता है दीपक बुज जाता है ठीक वैसे ही जीव कब तक जिंदा रहता है। इसलिए गरुन पुरान सुनना चाहिए। मन मुखी मत बनो, पुरान मुखी बनो, जो पुरान कहे भुमानो। व्यक्ति जिंदा रहता है जब तक उसके कर्मों का फल जिंदा रहता है। मैं नहीं कह रहा हूँ, लिखा हुआ है यहाँ परुआए। और ये पुरान का इश्लोक है। जो आपको बता रहा हूँ। पद्म पुरान में ये लिखा हुआ लिखा हुआ है कि जब मृत्यूं का मतलव क्या है। जब तक व्यक्ति के कर्म जिंदा रहते हैं। और जब तक वो कर्मों का फल नहीं भोग लेता है तब उसकी तब तक मृत्यू नहीं होती और जब वो कर्मों का फल पूर्णता भोग चुका होता है और जब भोगने के लिए कुछ सेस नहीं होता है तो उसकी मृत्यू हो जाती यह पुराण वोक्त मरत्यु है